तो जैसे कि दोस्तो बारतिय बजार में एक और नई SUV कदम रखने वाली है तो चलिए जानते हैं कौन सी है ये SUV दोस्तो अभी तक आपने हमारी न्यूज एन हिंदी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये लाल बटन दवा के चैनल को कर डीजिए जल्दी से subscribe और साथ में दोस्तो जिन्होंने subscribe कर रखा है और bell icon को नहीं दवा रहा है, तो side में bell icon पे click कीजीए, यहाँ पे आपको तीन option मिलते हैं, सबसे उपर वाले all option पे click कर दीजेए, और channel की notification को on कर लीजेए, ताकि आप सभी को हमारी videos की notification मिल जाए सबसे तो दोस्तो बारतिय आटो मोबाइल बजार दुनिया के सबसे तेजी से बढ़ते हुए बजारों में से एक है हाल ही में बारतिय बजार में इस समय एमजी और किया मोटर्स जैसी कई अन्य कंप्टियों ने दस्तक दे दी है अब दोस्तो पीयसे ग्रूप का पॉट डीयल आटो मोबाइल जल्दी बारतिय बजार में अपनी नई कारे लॉंच करने वाली है हाल ही में डीयस सेवन क्रॉस बैक एस सिवी को दिल्ली में टेस्टिंग के दोरान भी देख लिया गया है और दोस्तो इस्टोन और डीयस आटो मोबाइल दोनों एक ही मुल्ले कमपनी है जो की पीयसे ग्रूप से संबंदित है फिलाल डीयस बारत में आ गई है और दोस्तो जैसे की डीयस सेवन क्रॉस बैक एस सिवी को बारत में कई बार टेस्टिंग के दोरान देखा जा चुका है अब दोस्तो फाइनली इसको भारतिय बजार में 2020 फैप में होने वाले आटो एक्सपो के दोरान हम सभी के लिए पेश किया जाना है तो इस कार की इंजन और प्रेसिवेशन के बारे में जानते हैं और दोस्तो इंजन और पावर की बात कीजए तो इंटरनेशनल लेवर पर विखने वाली 7 में आपको 1.5 लिटर का डीजन इंजन देखने को मिल सकता है और साथ ही साथ दोस्तों आपको 2.0 लीटर का भी डीजल इंजन देखने को मिलेगा और 1.6 लीटर का टर्पो चार्ज पैट्रल इंजन जैसे ऑप्शन देखने को मिलने वाले हैं और दोस्तों मैं आपको बता दू कि वर्तमान में PS ग्रूप का हॉस पावर प्लांट पावर टैन और ट्रांस्पिशन का प्रोडेक्शन करता है जिससे ग्रूप को लागत कम रखने में मदद मिलती है क्योंकि इसका लक्षे 90% स्थानिय स्थर पर निर्मान करने का है दोस्तों बारी आती है कीमत और लाउंचिंग की तो भारतिय बजार में ये DS7 Crossback SUV 2020 में होने वाले फरवरी में Auto Expo के दोरान पेश की जाएगी हम सभी के लिए और कीमत की बात कर लिए तो दोस्तों DS7 Crossback SUV की स्टार्टिंग एक शोरूम कीमत मातर दोस्तों 5.80 लैक रूपीज से रखी जाएगी वही इसके टॉप विरियंट की बात करें तो दोस्तों वो 8.70 लैक रूपीज तक जा सकता है बारतिय बाजार में दोस्तों ये तीन वीययरिंट पे उतारी जाएगी और तीनों ही मेरियंट में दोस्तों आप सभी को Gesundheits6 engine देखने को मिलने वाला है अब दोस्तों देखना ये है कि ये बारतिया बाजार में लाँज होती कौन सी कारो को तकर दे पाती है बाखी दोस्तों अपनी रहे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बदाईएगा और वीडियो को भी ना लाइक करें बिलकुल मच जाएगा मिलेगे दोस्तों आपसे नेक्स वीडियो में धन्यवाद